आज मैं आपके लिए बहुती अच्छी और मैजिकल रेमेडी लेकर आई हूँ जो कि आपने आज से पहले यूज नहीं किया होगा और हाँ ये इतना ज़्यादा एफेक्टिवन उसका है कि आपकी एज कोई भी हो चाहिए आप बच्चे हो या आपकी उमर ज़्यादा हो गई हो कोई भी एज के हो उन सभी के लिए एफेक्टिव है बहुत ही अच्छा रिजल्ट दे गई है या फिर कह सकते हैं कि ये एक मैजिक के जैसे वर्क करेगा और बहुत ही एजी रेमेडी है सभी चीजे आपको अपने घर में ही मिल जाएंगी और हाँ अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक जरूर कीजिएगा इससे आपका प्यार्ज लगता है और हमारा मोटिवेशन थोड़ा सा अप हो जाता है तो लाइक करना तो आप मार्किट वाला यूज कर सकते हो और अब हमने इसे छोटे पीसस में कट कर लेना है ये देखिए मैंने इसको छोटी छोटी क्यूपस में कट कर लिया है अब हमने लेना है लोहे की कढ़ाई अगर लोहे की कढ़ाई है तो बेस्ट है नहीं तो आप कोई भी ले सकते हो अब हमने गैस ऑन कर देनी है और सिम गैस में ही रखना है और जो हमने अलवेडा के लिफ्स कट किये थे वह हमने डाल देने हैं और एक आप मेशर के हैं से इसको दबा कर इसका जैल निकाल लीजिए अच्छी तरह से मैश कर लीजिए जितना हो सके ताकि इसकी पूरी गुडनस हमें मिल सके और irdi भालों पर अच्छी तरह से वार्क कर सके और प्रापर वेशे तो अच्छी तरह से मैश कर लीजिए तो यह देखे यहां पर मेरा मैश हो चुका है अच्छी तरह से अब हमने एक मिनिट के लिए इसको ऐसी ही रहना देना है यह यहां पर चाहे तो ज़्यादा बना सकते हो आप वन बॉल की जगा टू बाउल डाल सकते हो लंबे टाइम तक यह सेफ रहता है कोई भी इश्यू नहीं है तो आप अपने कोडिंग बना ले उसी हिसाब से आप ऑईल डाले और अगर आप ऑईल ज्यादा या कम करते हो तो उसक कि हमने गैस से महीं रखनी है इसको आप हाई फ्लेम में ना करें तो अब हम इसमें डालेंगे आर्मन डॉयल यानिकी बदाम का तेल यहां पर मैंने 2 टी स्पून आर्मन डॉयल डाला है आर्मन डॉयल काफी ज्यादा बैनिफिशल होता है यह हमारे बालों को काला लंबा घ पर बहुत ही अचीता से वक करता है उसको जड़ से काला बनाता है तो यहां पर मैंने में डाना डाल दिया और जब में डाना है तो साथ ही साथ हमने डालना है कलोंजी शीट्स यानिकी ऑन्याग चीट्स और इसको कई लोग ब्लैक शीट्स भी बोलते हैं यह वी मैंने 1 टी और आपने इसमें डालना है 1 आप टीस्पून यानि की आधा चमच कैस्टर ओयल और अरंडी का तेल यह मैंने आधा चमच इसलिए डाला है क्योंकि यह काफी जादा गरम होता है तो इसकी क्वेंटिटी मेंने कम ही रखी है अब आपने इसमें लास्ट चीज डालनी है जो की ह आप पाउडर तो इसमें वन टीस्पून आमला डाल दीजिए और अब इसको अच्छीता से मिक्स कर दीजिए अगर आपके पास आवला पाउडर नहीं है तो आप सुखे आवला या ब्रिंग्राँज पाउडर नेम पाउडर नहीं तो आप कथा पाउडर भी डाल सकते हो यह सभी चीजे एक powerful combination बनाते हैं जो कि हमारे gray hair के लिए काफी ज़्यादा helpful होता है और हमारे gray hair को जड़ से काला बनाते हैं हमें इसी तरह aloe vera gel की पतियों को प्रेस करते हुए अच्छी तरह असको दबाते हुए पकाना है पाँच मिनट तक के लिए और ध्यान रखिएगा कि जो gas की flame है वो low ही हो नहीं तो यह जल सकता है और अब हमने gas की flame off कर देनी है मगर ध्यान रखिए कि इसको हमने थोड़ी देर तक के लिए चलाते रहना है क्योंकि कढ़ाई अभी भी बहुत ज़्यादा गरम है और हमारा आवला powder जल सकता है तो इसको थोड़ी देर के लिए चलाते रहे अच्छी तरह से ताकि यह जले नहीं और ध्यान रखिए कि हमे पांच मिनट से ज्यादा ग्यास को और नहीं रखना है इसको आफ कर दे नहीं तो हमारी और सभी चीजे जल सकती है हमारा तेल जल सकता है और अब हम इसको किसी छनी से या तो फिर आप कह सकते हो कि किसी जाली से ढख करके रख देंगे पूरे दो से तीन घंटे तक के लिए ताकि इसका जो भी इनफ्यूजन है पूरी तरह से इसमें आजए इस वाइल में तो यह देखिए दो से तीन घंटे हो चुके हैं और अब हम इसको अचीज़ा से पहले मिक्स कर लेंगे मिला लेंगे और अब हमने इसको चाल लेना है किसी छनी के हेल्प से और ध्यान रखे कि हमने इसको धीमी आज़ पे ही पकाना है गैस तेज नहीं करनी है क्योंकि हमारा जल जाएगा और इसकी पूरी प्रॉपर्टीज खतम हो जाएंगी तो धीमी आज़ में ही पकाएं और अगर आप गैस का यूज नहीं करना चाहते हो तो आप इसको सीधे सनलाइट में भी पका सकते हो तेज दूप में पकाएं और इसके कांच की पॉडल का यूज करें सभी चीज़े डाले उसको वन वीक तक अट लिस आप दूप में रखे तेज दूप में तो यह अच्छी तरह से आपका ऑउयल बनकर करके तयार हो जाएगा और उसको चान ले और फिर यूज करें तो देखिए कितना अच्छा ऑईल बन करके त्यार हुआ है ऑईल बिलकुल भी नहीं जिला है और इसके इंग्रीडियंट ब्लेक हुए है वो भी आवला पाउडर की वज़ा से यह मैजिकल ऑईल बन करके हमारा त्यार है एकदम जबरदस्त ऑईल है इसको आप अपने ब कावर नहीं होता है सिर्फ केमिकल डाइज ही होती है जो कि आपके बालों को जटपट काला कर देती है तो आप इसको एट लिस मन तक यूज़ कीजिए उसके बाद आप खुदी रिजल देखिएगा इसको बच्चे और बड़े दोनों यूज़ कर सकते हैं इसमें कोई भी डाला है एक दब नैश्रल चीज़ों से बना है तो इसमें कोई भी इश्यू नहीं है सब इसको यूज़ कर सकते हैं और वीक में आप दो से तीन बार लगाए और आप इसको हफते में दो से तीन बार लगाना ना भूले तब ही अच्छी तरह से प्रॉपर रिजल देगा आ एक एयर टाइट कंटेनर में इसको आप अराम से 25-30 दिनों तक के लिए स्टोर करके यूज़ कर सकते हो तो इस और बनाइए और यूज़ करके हमें बताइए कि आपको इसका रिजल्ट कैसा मिला हर तरह से यह आपके लिए बहुत जादा बैनिफिशल है आपके बालों को अगर आपके बाल सफेद नहीं है तब भी आप इस और को यूज़ कर सकते हो इससे आपके बाल जल्दी सफेद नहीं होंगे और अगर आपने काफी और स्ट्राइक कर लिए हैं तो आप इस और को जरू ट्राइक करें यह 100% आपको एफेक्टिव रिजल्ट देगा आप सबको आज की वीडियो कफी अच्छी लगी होगी तो लाइक जयो करें और कमेंट करके हमें बताएं कि आपको रिजल्ट इसका कैसा मिला और हाँ अगर आप हमाय क्याल पर निउ हो तो सब्सक्राइब करते वे किसल बलतें इससे आपको हमारे आने वाली वृडियो की नोटिफिकेशन मिलती देगी और वीडियो के शियर करना भी बिल्कुल भी ना भूलें तो मिलते हैं आप से अच्हीं और नीव वीडियो के सा till then take care and thanks so much guys for watching this video bye